Hello friends, welcome to my channel apnirasoi.
आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। इसके सामने समोसा कचौड़ी भी फेल है। दो बूंद तेल में गेहूं के आटे से बना हुआ ये नाश्ता आपको ज़रूर पसंद आएगी, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ऊपर से बहुत ही खस्ता, बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही टेस्टी इसका मसाला है। इसे आप ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, शाम की चाय के साथ खाने के लिए बना सकते हैं, या फिर कहीं जर्नी में जा रहे हैं तो आप बना के लेके जा सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है। इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक, साथ ही इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती। छोटी चम्मच से दो चम्मच हम इसमें रिफाइंड ऑयल डालेंगे। आप रिफाइंड ऑयल की जगह घी भी डाल सकते हैं। और अगर आप मैदे में बना रहे हैं तो आपको ये मोयन थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ेगा, मतलब ऑयल या घी जो भी डाल रहे हैं आप थोड़ा ज़्यादा डालिएगा। पर हम गेहूं के आटे से बना रहे हैं तो इसमें बहुत थोड़ा सा ही मोयन डालेंगे, बस सिर्फ दो छोटी चम्मच ही हमने डाला है। सभी चीज़ों को अच्छे से आटा में मिक्स कर ले पहले, उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें आटा गूंद लेना है। तो इसका आटा हमें थोड़ा सख्त गूंदना है, तभी ये नाश्ता क्रिस्पी बनेगा, खस्ता बनेगा। तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा कि आटा हमें थोड़ा सख्त गूंदना है। और गूंदने के बाद इसे हम थोड़ी देर रख देंगे रेस्ट करने के लिए। तो ये देखिए हमारा आटा जो है अच्छे से गूंद गया है। तो इसी तरीके का होना चाहिए, थोड़ा सा सख्त। तो इसे हम ढक के थोड़ी देर रखते हैं और उसके बाद हम इसकी स्टफिंग तैयार कर लेंगे उतनी देर में। तो चलिए इसकी बहुत ही मसालेदार टेस्टी सा हम इसकी स्टफिंग बनाते हैं। और स्टफिंग आप बहुत तरह से अपने पसंद का बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने उबले हुए तीन आलू लिए थे जिसे अच्छे से मैश कर लिए हैं। तो आलू जब गरम-गरम रहे तभी आप उसे मैश कर लीजिए, अच्छे से मैश हो जाता है, गुठलियाँ बिल्कुल नहीं होती है। तो चलिए अभी इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो एक पैन में हमने सरसों का तेल डाला है। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ी सी अदरक और इन्हें भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। तो एक मीडियम साइज़ का हमने बारीक कटा हुआ प्याज लिया था, तो इसे डाल दिया है और इसे अच्छे से हमने भून लेना है। जब प्याज अच्छे से लाल हो जाएगा तब हम इसमें आलू डालेंगे। तो ये देखिए प्याज अच्छे से भुन गया है। तो अब इसमें हम ये उबले हुए मतलब मैश किए हुए आलू डाल देंगे और आलू को अच्छे से भून लेंगे। आलू जब थोड़ी सी भुन जाएगी तब हम इसमें मसाले डालेंगे और इसे बहुत ही चटपटा सा बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इसमें नमक डाल देते हैं। तो स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, साथ ही आधी छोटी चम्मच अजवाइन और मंगरेला, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी डालेंगे जीरा पाउडर, थोड़ी सी मिर्ची पाउडर, बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, साथ ही बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और आधी छोटी चम्मच अमचूर का पाउडर। ये मसाला बहुत ही तीखा चटपटा सा बनेगा, बहुत ही टेस्टी सा बनेगा।
तो आप इसकी जगह कुछ और भी मसाला बना के डाल सकते हैं अगर आप चाहें तो इसमें, या फिर इसमें भी बहुत सारी सब्जियां आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मटर, गोभी, गाजर, सभी को बारीक काट के डाल सकते हैं। तो अपनी पसंद से स्टफिंग आप बना सकते हैं, चटपटा सा तीखा सा बना सकते हैं। तो थोड़ी देर हम आलू को भूनेंगे चार से पाँच मिनट तक, जब तक कि आलू एकदम बढ़िया से ना भून जाए और थोड़ा सा ड्राई ना हो जाए। तो ये देखिए आलू अच्छे से भून गया, तो इसे एक प्लेट में हम निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे। और यहाँ पे हमने अप्पे वाली कढ़ाई चढ़ा दी है गर्म होने के लिए। ये नाश्ता हम अप्पे वाली कढ़ाई में बनाएंगे, जिसमें कि सिर्फ दो बूंद तेल में ही नाश्ता बन जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे जो आलू मसाला है वो भी ठंडी हो गई है और आटा भी सेट हो गया है। तो छोटी छोटी सी ऐसे लोई बना लेंगे और उसके बाद इस लोई को चिकना करने के बाद इसे कटोरी का शेप दे देंगे। उसमें ये आलू मसाला डाल के हम अच्छे से भर लेंगे। पर ध्यान रखिएगा कि जो आलू मसाला आप भर रहे हैं वो पूरी तरह से ठंडा हो जाना चाहिए। अगर आप इस तरह की स्टफिंग वाली कोई कचौड़ी, समोसे कुछ बना रहे हो तो मसाले जो हैं उसके एकदम ठंडे हो जाए तभी आप उन्हें भरें, वरना फ्राई करते समय वो निकल जाते हैं। तो आज हम फ्राई नहीं कर रहे हैं इसे, तो हम अप्पे वाली कढ़ाई में बना रहे हैं। फिर भी इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब स्टफिंग है वो ठंडी हो जाए तभी भरें। साथ ही आप इसमें सत्तू मसाला बना के डाल सकते हैं या फिर चने दाल का मसाला बना के डाल सकते हैं, जो भी आपकी पसंद हो आप स्टफिंग डाल सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ आलू से ही बनाएं, पर बच्चों को आलू बहुत ज़्यादा पसंद होती है तो ये आलू मसाला भर के बनाएंगे तो बच्चे बड़े सभी बड़े खुश होकर खाएंगे। तो इस अप्पे कढ़ाई में बस दो दो बूंद हम ये ऑयल डाल देंगे। बस हमें थोड़ा सा चिकना करना है, बहुत ज़्यादा ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद हम इसमें ये डाल देंगे और धीमी आंच पे हम इसे पकाएंगे। बीच बीच में ऐसे हम उलटते पलटते रहेंगे इसे। तो हम लोग सत्तू का जो लिट्टी बनाते हैं वो भी इसी तरीके से बनाते हैं, सत्तू भर के। तो उसी तरीके से हम यहाँ पे आलू भर के बनाए हैं। आप गोभी मसाला, मटर मसाला कुछ भी डाल के बना सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है और बहुत ही अच्छे से ये सिक जाता है, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत टेस्टी बनता है इस अप्पे वाली कढ़ाई में। तो जो लोग बहुत कम तेल वाला खाना खाना पसंद करते हैं उनके लिए तो ये अप्पे कढ़ाई में बनी हुई ये नाश्ता बहुत ही अच्छा है, टेस्टी है। और इसके सामने मतलब तली हुई समोसा कचौड़ी भी फेल है, इतना टेस्टी बना है ये, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता भी है और अंदर बहुत ही टेस्टी एकदम तीखी मसालेदार हमारा ये आलू मसाला है। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो मैं आपसे फिर मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में। Bye bye.